हेलो फ्रेंड्स, आप सबका The Guide Youth चैनल पर स्वागत है। साथियों, आज हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन जो कि भारत की तेरह महारत्ना कंपनियों में से एक जो सबसे ही रिच महारत्ना कंपनी है, coal India limited, CIL जिसको बोलते हैं। यहाँ से टोटल सत्रह सौ चौंसठ नंबर ऑफ सीट्स यानी वैकेंसीज आई हैं, जो कि यह एक पब्लिक सेक्टर की कंपनी है और इसमें यह रिच नंबर में जो है वैकेंसी आई हुई है। तो इसके बारे में साथियों इस वीडियो में हम डिटेल में बात करेंगे। सबसे पहले हम जान लेते हैं कि महारत्ना कंपनी होती क्या है। साथियों, हमारे भारत में 2023 की डेटा के अकॉर्डिंग, फर्स्ट अगस्त 2023 के डेटा के अकॉर्डिंग टोटल जो है थर्टीन महारत्ना कंपनियां हैं। और महारत्ना कंपनियां क्या होती हैं? ये वो कंपनीज होती हैं जिनका कि जो है लगातार तीन सालों से जो प्रॉफिट है वह कम से कम जो है पाँच हज़ार करोड़ रुपए या इससे अधिक का होता है, या ऐसी कंपनियां जिनका कि लगातार तीन सालों से जो नेटवर्थ है, जिनका कि नेटवर्थ जो है वह कम से कम पंद्रह हज़ार करोड़ रुपए से के बराबर या इससे अधिक होता है, वे कंपनियां होती हैं। या वे कंपनियां जिनका लगातार तीन सालों से, तीन वर्षों से, थ्री ईयर्स से जो टर्नओवर है वह कम से कम पच्चीस हज़ार करोड़ रुपए या इससे अधिक होता है। तो ये होती हैं महारत्ना कंपनी। और ये महारत्ना कंपनियां गवर्नमेंट सेक्टर की कंपनीज होती हैं। इस पर सरकार का नियंत्रण होता है, सरकार इसकी जो है बॉडी होती है, गवर्निंग बॉडी होती है, मेंटेनेंस की बॉडी होती है और इसमें प्राइवेट सेक्टर की मदद से बहुत सारे काम लिए जाते हैं। लेकिन यहाँ पर हर साल एक रिच नंबर में वैकेंसी जाती हैं। तो इस साल भी एक रिच नंबर ऑफ सीट्स आई हुई हैं, जिसमें कि हम लोग डिटेल में बात करेंगे कि नंबर वाइज किस पोस्ट के लिए कितनी सीट है, तो उसके बारे में हम लोग डिटेल में आगे बात करेंगे ही। चलिए साथियों, इस वीडियो में हम लोग सबसे इंपॉर्टेंट बात करेंगे कि इंपॉर्टेंट डेट क्या है, यानी कब तक आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, फ़ीस कितनी है। फ़ीस के बारे में हम अभी बात कर लेते हैं। साथियों, महारत्ना कंपनियों के जो फॉर्म आते हैं यहाँ पर फ़ी कोई भी नहीं होती है, फ़ी जीरो होती है। तो यहाँ पर आपको कोई भी फ़ी पेमेंट नहीं करना है फॉर्म अप्लाई करने का। यह एक बहुत ही अच्छा अवसर है। इसके साथ साथ हम क्या इंपॉर्टेंट डेट है, कब तक फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, और हम बात करेंगे कि किस सब्जेक्ट में, यानी कि किस सब्जेक्ट या किस डिसिप्लिन में कितनी सीट्स आई हुई हैं, उनकी एलिजिबिलिटी क्या है, और फिर हम लास्ट में बात करेंगे कि जो total number of seats seventeen hundred, one thousand seven hundred sixty four हैं, उसमें डिसिप्लिन वाइज या सब्जेक्ट वाइज कितनी सीट है, और लास्ट में हम बात करेंगे कि मेरिट कैसे बनेगी, सिलेक्शन कैसे होगा। सबसे इंपॉर्टेंट बात साथियों कि यहाँ पर कोई इंटरव्यू नहीं होना है, नो इंटरव्यू। तो यहाँ पर केवल रिटन टेस्ट होना है और इसी के बेस पर आपका सिलेक्शन होना है। इसमें कुछ आपका एकेडमिक भी जुड़ेगा, तो कितना कितना मार्क्स का जुड़ेगा, क्या सिलेबस होगा, क्या पैटर्न होगा, सब चीज़ों के बारे में हम डिटेल में बात करेंगे इस वीडियो में। आप इस वीडियो को बिना स्किप किए हुए कंटिन्यूअस जो है देखिए, और कोई भी डाउट है तो कमेंट बॉक्स में जरूर पूछिएगा, हम रिप्लाई जरूर करेंगे। और साथियों, आप सबसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यदि आप इस चैनल पर नए हैं, अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, तो आप इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अधिक से अधिक लोगों के साथ शेयर करें, ताकि इससे हमारा भी मोटिवेशन बढ़ता है और अधिक से अधिक लोगों तक इस चैनल की रीच बढ़ती है, तो इन्फॉर्मेशन भी बढ़ती है। चलिए साथियों, फॉर्म जो है चार अगस्त दो हज़ार तेईस से ही भरा जा रहा है। यहाँ पर अब हम सबसे पहले बात करते हैं डिसिप्लिन की। डिसिप्लिन साथियों, यहाँ पर इतने डिसिप्लिन हैं, आप देख रहे हैं सिक्सटीन डिसिप्लिन हैं। इनमें से सभी सब्जेक्ट के लिए यहाँ पर वैकेंसीज आई हुई हैं। और आगे अब हम बात करते हैं इंपॉर्टेंट डेट की। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि इंपॉर्टेंट डेट ये है साथियों कि आपको जो फॉर्म अप्लाई करने का है लास्ट डेट वो है दो सितंबर दो हज़ार तेईस का। और जो आपका कट ऑफ डेट यानी कि आपकी क्वालिफिकेशन जो है वह जो है तीस सितंबर दो हज़ार बाईस तक ही वो कंप्लीट हो जानी चाहिए। यहाँ पर क्वालिफिकेशन के बारे में हम बात करते हैं और यहाँ पर एक्सपीरियंस की भी ज़रूरत है, तो इसके बारे में भी हम लोग बात करेंगे। लेकिन one of the most important thing, last date is second September twenty twenty three, इस बात को आप ध्यान रखेंगे। चलिए अब हम बात करते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की। यहाँ पर जो पहला डिसिप्लिन था हमारा इलेक्ट्रिकल एंड मैकेनिकल, इसके लिए grade E one and grade E two, यहाँ पर मैट्रिकुलेशन और इक्विवेलेंट, केवल आपने मैट्रिक किया हुआ है तो आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। और इसके साथ साथ आपको सेवन ईयर का एक्सपीरियंस चाहिए in foreman, in charge engineering, assistant in T and S grade A in relevant branch, इस बात का आपको ध्यान रखना है। और यहाँ पर आप देख रहे हैं कि इसके लिए कह रहा है कि आपका जो है थ्री ईयर का डिप्लोमा होना चाहिए, इस बात को भी आपको ध्यान रखना है। थ्री ईयर का डिप्लोमा इन द सेंस आपके पास अगर पॉलिटेक्निक है तो बहुत अच्छी बात है, यदि आपके पास आ, अगर आईटीआई भी है तब भी आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। और भी डिप्लोमा कोर्सेस होते हैं, अगर आपके पास है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। और इधर जो है एक्सपीरियंस भी दिया हुआ है तो इसका भी आप ध्यान रखेंगे। चलिए, ये दूसरा सब्जेक्ट है इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन, यहाँ पर आप देख रहे हैं इसमें भी recognised in relevant branch of engineering, यानी कि आपका जो है इंजीनियरिंग डिग्री होनी चाहिए। ये पहले वाली ही बात थी जो ई टू वाली थी। और यहाँ के लिए आप देख रहे हैं मेट्रिकुलेशन होना चाहिए, एक्सपीरियंस की बात कर रहा है, ये डिप्लोमा और ये एक्सपीरियंस की बात कर रहा है। इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। एनवायरनमेंट के लिए भी आप देख रहे हैं कि B S C with eight weeks training at I S M, यानी कि जो धनबाद में स्थित है, यहाँ पर अगर आपने किया है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। तो कई बार होता है दोस्तों कि आप ना कहीं एक पर्टिकुलर इंस्टीट्यूट से पर्टिकुलर सब्जेक्ट में अगर आप कुछ किए होते हैं तो उसका बहुत प्रॉफिट मिल जाता है, तो ये उसका है। या पीजी डिग्री डिप्लोमा भी अगर आपने कहीं से आईआईटी से, एनआईटी से, इन सब इंस्टीट्यूट से किया है तब भी आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। और इधर जो है एक्सपीरियंस को भी आपको ध्यान में रखना है। चौथा है एक्स वैकेशन, इसमें भी आप देख सकते हैं कि आपकी एलिजिबिलिटी जो है लगभग एलिजिबिलिटी आप देख लीजिए और फिर इधर जो एक्सपीरियंस देख लीजिए, अगर आपके पास है तो आप फॉर्म जरूर अप्लाई कीजिए। फाइनेंस का ऐसे ही हिंदी में भी यहाँ पर देख रहे हैं, एम ए होना चाहिए हिंदी में, सेकंड क्लास कम से कम फिफ्टी फाइव परसेंट मार्क्स और टेन ईयर्स क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस होना चाहिए, तो आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। लीगल यानी कि लॉ ग्रेजुएट जो इन लोगों ने भी एल एल बी कर रखा है वे लोग फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। थ्री इयर्स का एक्सपीरियंस होना चाहिए इन टेक्नोलॉजी एंड सप्लाई या सुपरविजन, इसमें ध्यान रखना है। मार्केटिंग एंड सेल्स में आप देख रहे हैं कि यहाँ पर मेट्रिकुलेशन होना चाहिए या ग्रेजुएट होना चाहिए, ये सब चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। पर्सनल में क्या क्या होना चाहिए ये भी आप देख रहे हैं। मार्केटिंग में अगर आपने मैनेजमेंट कर रखा है, मेट्रिकुलेशन कर रखा है और मैनेज आपने एमबीए कर रखा है या और भी थ्री एस के जो भी इंजीनियरिंग या साइंस आर्ट में कुछ भी कर रखा है तो आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। पर्सनल में आप देख रहे हैं, ऐसे ही आप अपने सब्जेक्ट का देख लीजिए और फॉर्म आप बिल्कुल अप्लाई कर दीजिए। सिस्टम, सिविल, ऐसे ये सिक्सटीन लास्ट हो गया। अब हम बात करते हैं कि कट ऑफ डेट ये जो है तीस सितंबर को जो है इस पर जो है काउंट होनी है, इस बात को डेट को ध्यान रखना है 2022। इसके अकॉर्डिंग आपकी एलिजिबिलिटी और एक्सपीरियंस जो है कंप्लीट होना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं और टेंटेटिव वैकेंसीज यानी कि डिसिप्लिन वाइज हम देख लेते हैं। साथियों यहाँ पर अगर आप देखेंगे जो सबसे रिच नंबर ऑफ सीट्स हैं वो हैं इलेक्ट्रिकल एंड मैकेनिकल में, यानी कि ई एम में। यहाँ पर टोटल वैकेंसीज चार सौ सतहत्तर हैं। एक चीज़ और यहाँ पर ध्यान रखना है कि इसमें जो है महारत्ना कंपनी में केवल S C and S T को रिजर्वेशन मिलता है, ओबीसी को कोई रिजर्वेशन नहीं है, ईडब्ल्यूएस को कोई रिजर्वेशन नहीं है, एस सी एंड एस टी को यहाँ पर रिजर्वेशन है और अदर सभी लोग जो है यू आर में काउंट होंगे। ऐसे ही आप यहाँ पर देख सकते हैं कुछ नंबर ऑफ सीट्स एक्सकेवेशन में आप यहाँ पे थ्री फोर्टी वन सीट्स हैं, यहाँ पर जनरल की टू सिक्सटी फाइव, एस सी की फोर्टी नाइन एंड एस टी की टू सेवेंटी। यहाँ पर कैटेगरी वाइज जो यहाँ पर पीडब्ल्यूडी के लिए भी आप कुछ पोस्ट हैं इसको भी आप देख सकते हैं। अगर आप पीडब्ल्यूडी से बिलोंग करते हैं तो आप अपना रिलेवेंट डॉक्यूमेंट के साथ अपना फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर number of seats in material manage management में वन ट्वेंटी फाइव, पर्सनल में वन फोर्टीन, पब्लिक रिलेशंस में थ्री, यहाँ पर देख सकते हैं आप सिक्योरिटी में एटी थ्री, सिविल में थ्री थर्टी वन। यह एक रिच नंबर ऑफ सीट्स है। ऐसे ही आप देखते हैं जो टोटल सीट बनती है दोस्तों वो है सेवनटीन हंड्रेड सिक्सटी फोर। यहाँ पर यू आर की टोटल सीट जो है thirteen hundred sixty six, S C की सीट जो है two hundred fifty five and S T की सीट वन फोर्टी थ्री। तो इस प्रकार से ये टोटल नंबर ऑफ सीट्स हैं। और तो यह आप देख रहे हैं कि ये बहुत रिच नंबर ऑफ सीट्स है। कई सालों बाद महारत्ना कम coal India में इतनी number rich number of seats आई हुई हैं। तो इस बात का आपको ध्यान रखते हुए आपको फॉर्म जरूर अप्लाई करना चाहिए। अगर फॉर्म अप्लाई करते हैं, अच्छा एग्जाम देते हैं तो सिलेक्शन बहुत ही आसानी से हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और हम जानते हैं coal India की वेबसाइट पर जाकर के आप जो है फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। ये कैसे अप्लाई करना है इसके बारे में दिया गया है। आगे हम मेजर बात कर लेते हैं कि यहाँ पर सिलेक्शन कैसे होगा। साथियों ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, सिलेक्शन कैसे होना है इसमें हम पहले ही बात कर चुके हैं कि यहाँ पर कोई भी इंटरव्यू नहीं होना है, केवल रिटन टेस्ट होना है और फिर आपका एकेडमिक को जोड़ करके आपका इंटरव्यू होगा। साथियों यहाँ पर देखिए, यहाँ पर टोटल जो है हंड्रेड मार्क्स के दो दो क्वेश्चन पेपर होंगे, यानी कि टू हंड्रेड मार्क्स का टोटल जो है रिटन एग्जाम होगा और वो होगा सी बी टी मोड में। इस बात को आपको ध्यान रखना, यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा यह। और यहाँ पर दो पेपर आएंगे, एक पेपर में हंड्रेड क्वेश्चन होंगे ऑब्जेक्टिव टाइप और दूसरे पेपर में भी हंड्रेड क्वेश्चन होंगे ऑब्जेक्टिव का टाइप। पेपर वन जो होगा, यहाँ पर आप देख रहे हैं पेपर वन, पेपर वन का जो पैटर्न है वह जो है general awareness, general aptitude and का होगा। अगर आप एसएससी की तैयारी करते हैं या रेलवे की तैयारी करते हैं तो आपको जनरल अवेयरनेस, जनरल एप्टीट्यूड के बारे में जानकारी होगी, तो यह आसान ही होगा, इसमें कोई टेंशन की बात नहीं है। हल्का फुल्का रीजनिंग, जनरल अवेयरनेस, जीएस वगैरह, और इसमें जो है थोड़ा जनरल साइंस, ये सब चीज़ें पूछी जाती हैं। और जनरल मैथमेटिक्स जो कि जोड़ घटाना गुणा भाग का ही खेल होता है केवल, तो आप आसानी से कर सकते हैं। इसके अलावा जो दूसरा पेपर होगा जिसमें हंड्रेड ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ये आपका जिस डिसिप्लिन में आप अप्लाई कर रहे हैं उससे क्वेश्चन पूछा जाएगा, और जिस जो एलिजिबिलिटी है मिनिमम उसी के अकॉर्डिंग वो पूछा जाएगा, उसी लेवल के क्वेश्चन होंगे, तो इसको आप बिल्कुल आराम से कर सकते हैं। और इसका पूरा सिलेबस जो है coal India limited की वेबसाइट पर आपको मिल जाएगा, फॉर्म भी वहीं से आप अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, दोनों पेपर, पेपर वन में हंड्रेड क्वेश्चन हंड्रेड मार्क्स का, पेपर टू में हंड्रेड क्वेश्चन हंड्रेड मार्क्स का। और जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है यहाँ पर कि there will be no negative marking for any wrong question, wrong answer. तो यहाँ पर कोई नेगेटिव मार्किंग भी नहीं है, इस बात का भी आपको ध्यान रखना है, नो नेगेटिव मार्किंग। ठीक है, तो आपको सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं, यह आपको हमारी ओर से पहले से ही सलाह है कि कोई भी क्वेश्चन छोड़ना नहीं है। टू हंड्रेड क्वेश्चन आएंगे, टू हंड्रेड में टू हंड्रेड क्वेश्चन करना है बिल्कुल, तो आप फॉर्म जरूर अप्लाई कीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं अब हम और जानते हैं कि सिलेक्शन प्रोसेस कैसे होगा। साथ ही इंटरव्यू नहीं होना है। यहाँ पर आप देखिए जो टू हंड्रेड क्वेश्चन होंगे और टू हंड्रेड मार्क्स के, इसमें से हर एक पेपर में जो you are category के लोग हैं उनको जो है फोर्टी फाइव परसेंट मार्क्स दोनों पेपर में सेपरेटली जो है लाना है, और जो एग्रीगेट बनता है वह मिनिमम जो है आपका जो है वन वन जीरो यानी कि एक सौ दस नंबर आपका बनना चाहिए। ये भी बात है, ये नहीं है कि फोर्टी फाइव फोर्टी फाइव दोनों में बस ला दिए तो हो गया। फोर्टी फाइव फोर्टी फाइव तो क्वालिफाइंग है तभी आपका कंसिडर किए जाएंगे, और इसके अलावा दोनों में कम से कम वन हंड्रेड टेन मार्क्स बनने चाहिए। ऐसे ही S C S T and P W candidate के लिए थर्टी फाइव परसेंट मार्क्स कम से कम लाना है, यानी कि दोनों पेपर में, यानी कि दोनों पेपर में अगर थर्टी फाइव थर्टी फाइव नहीं हंड्रेड क्वेश्चन है तो थर्टी फाइव क्वेश्चन आपके सही होने चाहिए, और दोनों को मिलाकर कम से कम जो है नाइन्टी मार्क्स बनने चाहिए, तभी आपका जो है आप कंसिडर किए जाएंगे। इस बात को आपको ध्यान रखना है। जो टोटल जिस डिसिप्लिन में जितनी सीट है उसके थ्री टाइम्स स्टूडेंट जो है प्रोविजनली शॉर्ट लिस्ट किए जाएंगे। किस के बेस पर? यह जो आपका पेपर वन और पेपर टू का जो मार्क्स आया है टोटल उसके बेसिस पे। इस बात का आपको ध्यान रखना है। अब इसके बाद जो है होगी सिलेक्शन मेरिट लिस्ट बनेगी। यह तो अगर मान लीजिए कि दो लोग सेम मेरिट पे आते हैं तो उनके लिए, या दो से अधिक लोग आते हैं सेम मेरिट पर, तो क्या होगा, उसका ये तरीका दिया गया है कैसे कैलकुलेशन होगा। ये सबसे इंपॉर्टेंट है जो कि ये बता रहा है यहाँ पर कि सिलेक्शन कैसे होगा, फाइनल मेरिट लिस्ट कैसे अब बननी है। अब शॉर्ट लिस्ट हो गए, शॉर्ट लिस्ट का तरीका ऑलरेडी हम लोग बात कर चुके हैं यूआर के लिए और एस सी एस टी और पीडब्ल्यूडी के लिए। शॉर्ट लिस्ट होने के बाद अब फाइनल सिलेक्शन मेरिट लिस्ट बननी है।
इसमें क्या होना है कि जो आपने रिटन टेस्ट दिया है टोटल जो बनेगा वो हंड्रेड में बनेगा, इस बात का ध्यान रखना है, हंड्रेड मार्क्स का। जो आपका रिटर्न दिया है इसका सिक्सटी फाइव परसेंट वेटेज होगा, जो आपने रिटन टेस्ट दिया है पेपर वन और पेपर टू का। इसके अलावा जो क्वालिफिकेशन है, यानी कि कोई मैट्रिकुलेशन पर है, कोई बीटेक पर है, कोई एमबीए पे है, कोई पीजी पर है, तो जो मिनिमम क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया है उसका जो है टेन परसेंट जो है, जितना परसेंट मार्क्स आपका आया है उस क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन में उसका टेन परसेंट जुड़ेगा। जैसे मैट्रिकुलेशन में तो टेंथ में जितना मार्क्स है उसका टेन परसेंट जुड़ेगा। ये टोटल हो गया सेवेंटी फाइव दोनों को मिला करके। टेन परसेंट एक्सपीरियंस का जुड़ेगा, यानी कि जितना साल उसमें दिया हुआ है उसको मैक्सिमम टेन मान लिया जाएगा, उसके बाद जो है आपका जितना कम होगा उसके अकॉर्डिंग आपका मार्क्स जुड़ेगा। और ए सी आर का फिफ्टीन परसेंट जुड़ेगा। इन तीनों को मिलाकर यहाँ सेवेंटी फाइव हो गया, यहाँ पर ये एटी फाइव और ये फिफ्टीन, हंड्रेड हो गया। तो टोटल जो है हंड्रेड मार्क्स बन गया। तो इसके बेसिस पर आपका जो है फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगा। साथियों यहाँ पर कंप्लीटली जो सिलेक्शन होना है वो प्योरली मेरिट बेस पर होना है, कहीं भी कोई इंटरव्यू नहीं है, कहीं भी आपको जुगाड़ की जरूरत नहीं है। सीधा सीधा आप जो अच्छे से एग्जाम दीजिए और जो जितना जो क्वालिफाइंग एग्जाम है उसमें जो मार्क्स आया है वही काउंट हो जाएगा और आपका सिलेक्शन हो जाएगा। तो यह this is a very good opportunity in Coal India Limited job and all the best wishes from this channel. This is a good rich number of seats in Coal India Limited and the merit of the selection will be prepared purely on the basis of your CBT examination, paper 1, paper 2 and your academic and experience. All the best. Thank you so much and please share this video to your colleagues, needed persons and subscribe the channel. आपको कोई भी डाउट है तो you can comment on this video and we will reply surely. Thank you so much. Vande Mataram. जय हिंद, जय भारत।